जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आज की क्लास। और आज की क्लास में हम एनालिसिस करेंगे 24 अप्रैल का आज का डीएनए है आपका। और मैं स्वागत करता हूं Vijaypath Education Palampur के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म, जो कि हम ऑनलाइन सभी ऑल गवर्नमेंट प्रिपरेशन की तैयारी करवा रहे हैं। तो इसी में ही एनालिसिस है, डीएनए है आपका अग्निवीर आज की शिफ्ट का। और जो हमारे अपने बच्चों से जो आंसर मिले हैं, क्वेश्चंस जो मिले हैं, मैं उनको आपके पास जो है वो डिटेल में देने जा रहा हूं। तो फटाफट जो है आप इसको माइंड में बिठा लें और इन क्वेश्चंस को परफेक्ट करें। तो कौन कौन से क्वेश्चंस आए थे, फटाफट जो है अपना आंसर मैच कर लीजिएगा, क्या क्या आपके सही रहे हैं। पहला क्वेश्चन बच्चा ये आया था यहाँ पर, आज की मॉर्निंग की शिफ्ट का है ये। देखिए, छत्तीसगढ़ के वर्तमान मुख्यमंत्री कौन थे या कौन है। देखिए मुख्यमंत्री मैंने लास्ट क्लास में भी बताया है, मुख्यमंत्री से जुड़े हुए क्वेश्चन आ रहे हैं। तो आप भैया अभी भी मैं बोल रहा हूं सभी बच्चों को, मुख्यमंत्री रट लो भैया, आएंगे आएंगे, राज्यपाल आएंगे आएंगे, ये दो क्वेश्चन परफेक्ट हो गए हैं। ठीक है, नीति आयोग का संबंध, ये तो कल से फिर से आ गया। नीति आयोग का संबंध है अर्थशास्त्र, लड़का बता रहा था, ये ऑप्शन आ रही है। तो ये अर्थशास्त्र मतलब इकोनॉमिक्स से ही जुड़ा हुआ है। सूरज कुंड मेला कहाँ लगता है? देखो मेले से जुड़ा हुआ है, हरियाणा के फरीदाबाद में सूरज कुंड मेला लगता है। इसी प्रकार से है आईसीसी 2023 का वर्ल्ड कप का आयोजन कहाँ हुआ था? भारत में हुआ था और नरेंद्र मोदी स्टेडियम के अंदर गुजरात में ही हुआ था। और ये भारत का सबसे बड़ा स्टेडियम भी है बच्चों। VR Chaudhary का संबंध किससे है? तो वायु सेना अध्यक्ष बने हैं और ये रिसेंट क्वेश्चन पूछ लिया है। बंगाल के प्रथम गवर्नर कौन थे? तो वारेन हेस्टिंग्स थे। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट हिस्ट्री से पिछले क्वेश्चनों से पूछा गया क्वेश्चन है, बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन। अगला है, भारत का प्रथम कानून मंत्री कौन था? तो भारत के प्रथम जो कानून मंत्री थे वो कौन थे? तो भीमराव अंबेडकर। आपने कमेंट करके ये बताना है कि भारत के संविधान को बनाने में कितना समय लगा था, ठीक है, तो ये कमेंट करना है। भीमराव अंबेडकर को ये जिम्मा दिया था और उन्होंने ये पूरा भी किया था। पूरे कितने समय लगाए हैं ये आपको सवाल है। दिगबोई भारत का पहला कारखाना बनाया गया, दिगबोई असम में है बेटा। कहां पे है? दिगबोई असम में आएगा जी, ठीक है जी। अनुच्छेद 51A में क्या है? तो मूल कर्तव्य बताए गए हैं। अनुच्छेदों से भी क्वेश्चन आ रहा है। करवा चौथ के व्रत में किस माता की पूजा की जाती है? बच्चे बोल रहे थे कि पार्वती ऑप्शन थी, वैसे चौथ माता का होता है पर चौथ ऑप्शन नहीं थी तो पार्वती लगा आए हैं, तो ये देखने वाला है, ऑप्शन पे डिपेंड रहेगा। 2011 की जनगणना के अनुसार न्यूनतम जनसंख्या वाला राज्य, सबसे कम जनसंख्या किसकी है? तो सिक्किम की है। कहाँ की है जनसंख्या सबसे कम? सिक्किम की जनसंख्या सबसे कम रह रही है भैया। आगे देखिए 2024 में ग्रैमी अवार्ड, ये आया नया क्वेश्चन, ग्रैमी अवार्ड से आ सकता है। तो 5 व्यक्तियों को मिला था, जिसमें जाकिर हुसैन, राकेश चौरसिया, विनायक गोपालन और शंकर महादेवन और गणेश सेल्वराज। ऐसी कौन सी नदी है जो कि उत्तर भारत के मैदानों से होकर गुजरती है? तो गंगा है, जो उत्तर मैदानों से होकर गंगोत्री से निकलती है बेचारी, हमारे पूज्य मतलब मानी जाती है ये गंगा नदी। भारतीय ओलंपिक संघ की पहली महिला अध्यक्ष जो है वो पीटी उषा है। कौन है? पीटी उषा है। ये आंसर थे आपके, ठीक है। उड़ीसा व कर्नाटक में सर्वाधिक खनिज पाया जाता है, तो कौन सा खनिज पाया जाता है? लोहा पाया जाता है। कौन सा पाया जाता है? लोहा बच्चा। गोदावरी नदी का उद्गम कहां से? नासिक में हुआ है, त्रिंगेश्वर महादेव, त्रिंगेश्वर महादेव से जो है वो गोदावरी निकलती है। इसी प्रकार से एक और बताता हूं अब नेक्स्ट क्वेश्चन, ओलंपिक में भाला फेंकने में स्वर्ण पदक किसने जीता है? तो ओलंपिक में आपको पता Neeraj Chopra, javelin throw. Next आ जाता है आपका 2011 की जनगणना। देखो ना, हर शिफ्ट में दो जनगणना पर भी आ रहा है क्वेश्चन, तो अभी भी पक्का कर लो बच्चों, जनगणना से आने आने क्वेश्चन, ठीक है। तो घनत्व में, जनसंख्या घनत्व डेंसिटी में पूछ लिया है, तो अरुणाचल प्रदेश जो है वो सबसे कम रहा है, ठीक है। लोहड़ी हवन यज्ञ, छज्जू नृत्य कहाँ का है? तो जम्मू कश्मीर का है, ठीक है जी। राजस्थान का पुष्कर मंदिर जो है वो किस देवता को समर्पित है? ये याद रख लो, राजस्थान के अजमेर में है ये पुष्कर मंदिर, ठीक है, भगवान ब्रह्मा जी को समर्पित है। नेक्स्ट आता है कोलार झील, कहां पर है? आंध्र प्रदेश में है कोलार झील, ठीक है। और कौन सा क्वेश्चन आया था दिसंबर 2023 में, राजस्थान के मुख्यमंत्री कौन है? तो भजनलाल शर्मा जो है वो मुख्यमंत्री हैं राजस्थान के। 2024 में भारत रत्न किसे मिला? लाल कृष्ण आडवाणी को अभी दिया है इन्होंने, ठीक है, नरेंद्र मोदी द्वारा ही दिया गया, ठीक है। गोपी डायरी पुस्तक किसने लिखी है? ये देखिए नया क्वेश्चन आया ना, सुधा मूर्ति तो हो सकता है कल के क्वेश्चन में एक और पुस्तकों से जुड़े हुए क्वेश्चन पढ़ के जाइएगा, पुस्तकें से पढ़ के जाइए बच्चा, पुस्तकों से जुड़े हुए क्वेश्चन आ रहे हैं, ठीक है। किसे राष्ट्रपिता कहा जाता है? तो महात्मा गांधी को राष्ट्रपिता कहा जाता है, सबको पता है, ठीक है। पादप की कोशिका भित्ति, ये देखिए कौन किसकी बनी होती है? तो सेल्यूलोज की बनी होती है। फरवरी 2024 में सीडीएस कौन थे? तो अनिल चौहान सीडीएस थे, आपको पता है, बिपिन रावत थे पहले। तो 2024, ठीक है, फरवरी में भारतीय सेना के अध्यक्ष किसे बनाया गया है? मनोज पांडे को बनाया गया है। किसको बनाया गया है? मनोज पांडे को जो है वो अध्यक्ष बनाया गया है। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रह रहे हैं, इस प्रकार से पेपर में आएंगे क्वेश्चंस, तो आपने ये शिफ्टें लगानी है भैया। लार में कौन का पीएच मान क्या है? लार का, तो लार का 6.8 क्या है? 6.8। सोडियम क्लोराइड का सूत्र पूछा गया है आपसे, NaCl, ठीक है। गति के नियम दिए थे, किसने दिए थे? तो न्यूटन ने दिए थे, 3 नियम दिए थे, ठीक है। विटामिन सी का रासायनिक नाम, देखो विटामिन से भी आ रहा है क्वेश्चन, एक विटामिन से आ रहा है, हर बार आ रहा है, डेली है, कल भी आया था यही सेम क्वेश्चन, ठीक है। मुकुलंग विधि, ये कुछ पूछा गया था, तो हाइड्रा, ईस्टर और स्पंज बता रहा था लड़का, ये वो क्वेश्चन है। पौधे किस विधि से अतिरिक्त पानी को नष्ट कर देते हैं? तो ये विधि है वाष्पोत्सर्जन छोड़कर रंध्र के द्वारा, ये बता रहे थे पर अब आइडिया नहीं है इसका, प्रॉपरली नहीं था, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाता है आपका, शुक्राणु किस जगह मिलते हैं? तो ये मिलते हैं फिलोपियन ट्यूब में बेटा, ठीक है। ऑक्सीजन युक्त हृदय के सबसे पहले भाग को बाएं आलिंद कहते हैं, ठीक है। क्या बोलते हैं? बाएं, एक दो आलिंद होते हैं, ठीक है, बाएं और दाएं। पोटाशियम सल्फेट का फॉर्मूला पूछा है, K2SO4, K2SO4 ये होगा। पृथ्वी का कक्षीय वेग क्या होता है? तो कक्षीय वेग जो है वो 7.9 है। लोहे पर जंग लगने के कारण क्या होता है? कारण यही है, वायु है, नम वायु, नमी वाली, और ऑक्सीजन। भविष्य की धातु, ये देखो मैंने आपको भी बताया, टाइटेनियम, टाइटेनियम को भविष्य की धातु कहा जाता है। जी का मान देखो ध्रुवों पर सबसे ज्यादा, ये मैंने बताया आपको क्वेश्चन। न्यूटन का मात्रक, सभी क्वेश्चन हमारे नोट्स से हैं। अब आपको नोट्स, ये देखिए कल का क्वेश्चन फिर से प्रीवियस आ गया, 206 हड्डियां होती है इसमें।
इनमें से अंडे देने वाला जीव कौन सा है? तो कौआ, गाय, बकरी और बिल्ली, ये आया था। तो अंडे देखो, गाय तो देती नहीं, बकरी देती नहीं, बिल्ली देती नहीं, ये बच्चे वाले, तो अंडा कौन देगा? कौआ। ठीक है, तो ध्यान रखिए। सर्वाधिक तन्य वस्तु कौन, धातु कौन सी है? तो सोना। मनुष्य पृथ्वी पर किस बल के कारण रहता है? तो ग्रेविटेशन के कारण, नहीं तो उड़ता ही चल जाना था उसने, है ना। अब ये मैथ के क्वेश्चन से जो मिल पाए हैं वो बच्चा मैंने आपके लिए लेकर आया हूं, और उसी क्वेश्चंस का आप आंसर मैच करना था। अब ये वर्ग पूछा है, वर्ग होता है क्या है? जैसे 9 का वर्ग मतलब स्क्वायर, तो इसलिए 81। यहां पर आपका ये जो क्वेश्चन है इसका ये फॉर्मूला बन रहा था a cube minus b cube, तो इसका क्या होता है? A minus b, a square plus b square plus a b। तो यहां पर क्या बन रहा था? x का क्यूब और 3 का क्यूब, तो बना लो x minus 3, okay, तो x square plus 9 plus a b यानी कि 3x। तो ये आपका आंसर होना था, जो कि हमने आंसर बताया भी आपको। ऐसे ही 600 का 40%, 600 का 40/100 ले लेना था, ठीक है। ये बड़े क्वेश्चन आ रहे हैं इस टाइप के बेटा, कल के लिए भी तैयारी कर लो, जिनका कल है 240 आंसर हो जाएगा, ठीक है। ये 15 और 25 दो संख्याएं हैं, कितना हो जाएगा? 25 जमा 15/2, क्योंकि जितनी संख्याएं होती है ना उसी से डिवाइड करते हैं तो औसत निकलता है। 5 5 10 1 2 1 3 1 4 बटा 2, यानी कि कितना आ गया? 20। तो 20 इसका सही आंसर आएगा। मैं समय नहीं वेस्ट करूंगा, मैं टाइम वेस्ट नहीं करता, मैं डायरेक्ट क्वेश्चन का आंसर बताता हूं, आप ध्यान से सुनो, ठीक है, किसी का टाइम वेस्ट नहीं होगा इसमें। अनुपात निकालना था तो ये डायरेक्ट ही कट रहा है तो काट दो, ठीक है। किससे कट रहा है? 2 से कट रहा है, इसका 25 आ रहा है, इसका 24, तो यही अनुपात होना चाहिए। आंसर ऑप्शंस मैच करना, आपके आंसर आए थे, ये क्वेश्चंस आए कि नहीं आए हैं, ठीक है, जरूर बताना है आपने मुझे। अगला क्वेश्चन 6 नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है? 2500 रुपए को 10% वार्षिक दर से दो वर्ष के लिए बैंक में जमा करवाया है, साधारण ब्याज पूछा है, तो 2500 लो, उसका 10% निकाल लो, तो कितना आ गया बच्चा? सर 250। तो 2 साल का पूछा है तो 250 250 कर लो, ठीक है, कितना हो गया?
सर 500 हो गया। इतना इजी पेपर आ रहा है ना बच्चा, डरने वाली बात नहीं है, बस थोड़ा सा माइंड लगाना पड़ेगा। मैथ तो बहुत ही इजी आ रहा है, पूरा पढ़ाई में से है और पूरी हमारे नोट्स मटेरियल का ही है। बहुत ही बेसिक क्वेश्चन आ रहे हैं। देखिए एलसीएम पूछा था, एलसीएम कैसे निकालते हैं, यूं करके मैंने बताया आपको। 30 45, 5 से काट दो, ठीक है 9, तो ये आप कर लो मल्टीप्लाई, 5 दूनी 10 हो गए, 3 3 9 हो गए, 90 आंसर हो गया। ठीक है जी, ये आपने कर लेना है। एक इसी काम को 15 दिन में कर रहा है तो 6 दिन में कितना काम करेगा, तो कैसे आएगा, 15 दिन में टोटल कर रहा है तो 15/6 कर लो, ठीक है, तो 6 दिन में, अच्छा तो उल्टा करना, 6/15 कर लो, ठीक है, 3 दूनी 6, 3 पंजे 15, तो 2/5 कितना आ गया, 2/5। ठीक है, किसी संख्या में से उसी संख्या के 2/5 घटाने पर 54 प्राप्त हो रहे हैं। ठीक है, 2/5 है, अब उसी में से घटाने का यानी कि 3 का फर्क पड़ रहा है, तो 3 का फर्क पड़ गया यानी कि 54 हुए, यानी कि एक बराबर हो गए, 3 1 3, 3 8 24, 18 का फर्क पड़ रहा है। ठीक है, अब इन्होंने क्या बोला है, वे संख्या कौन सी है, ठीक है, तो संख्या पूछी हुई है, तो संख्या निकालनी है। संख्या आपकी टोटल कितनी है, 5 संख्या, ये टोटल होता है नीचे, तो इसको 5 से 18 को 5 से गुणा कर दो, 90 आ गया। कोई बेटा ज्यादा फर्क नहीं पड़ रहा है, सिर्फ दिक्कत क्या है, प्रैक्टिस की। ठीक है, प्रैक्टिस करिए, बहुत ही अच्छे क्वेश्चंस आ रहे हैं, बहुत ही टिपिकल भी नहीं, बिल्कुल बेसिक क्वेश्चंस। एक व्यक्ति है 600 रुपए 10% खर्च करता है, तो बचत बताओ। अब 10% खर्च रहा है तो 600 का यानी कि 90 बचा रहा है ना, उल्टा, तो 90/100, 9 6 54, 540, सीधा आंसर आता है। टाइम वेस्टेज तो है ही नहीं भैया, अगर आप टाइम वेस्टेज सोचे ना तो क्वेश्चन में कोई टाइम वेस्टेज नहीं है, आपकी डायरेक्ट आंसर है। ठीक है, कोई टाइम वेस्टेज नहीं है। कुछ बच्चे बोल रहे हैं कि टाइम वेस्टेज होती है सर, वो होता है फलाना होता है, ऐसा कुछ भी नहीं है। जितना आप करेंगे ना उतनी स्पीड में हमारे क्वेश्चंस जो हैं वो चलते चले जाएंगे, चलते चले जाएंगे बेटा। ठीक है, तो स्पीड बनाओ, स्पीड बनाओ। अब अगला क्वेश्चन आ चुका है, एक वर्ग का परिमाप 32 है तो भुजा ज्ञात करो। वर्ग का परिमाप, अब वर्ग का परिमाप मतलब वर्ग समझ रहे हैं आप कि स्क्वायर की बात कर रहे हैं, तो स्क्वायर होता है तो 4 गुना साइड यानी कि भुजा के इक्वल होगा, यानी कि उसका परिमाप ये हुआ। तो साइड पूछी हुई है तो 32/4 कर लो, 8 से जा रहा है, ज्यादा तो समय है ही नहीं भैया, पेपर में भी आपका समय नहीं लगेगा। क्वेश्चन मैच करो अपने अपने आप, क्या टिक लगा कर आए हो। आज क्या किया, समकोण राइट एंगल का वैल्यू पूछिए, राइट एंगल आपका यूं होता है, और ट्रायंगल की बात करें तो राइट ट्रायंगल की बात करें तो यूं हुआ, तो 90 डिग्री का कोण बनता है, तो ये समकोण त्रिभुज बनता है, तो इसलिए 90 आंसर था। 1/10 को प्रतिशत में बदलना है, 1/10 गुणा 100 करना है, परसेंटेज बदलना है तो मल्टीप्लाई करते हैं, तो परसेंटेज यूं दिया हो तो क्वेश्चन में बदल दो, 10/100 अपॉन कर लेते हैं तो आ गया 1/10। कैसे भी कर लो बच्चा, क्वेश्चन कैसे भी पूछ सकते हैं, जैसे मर्जी पूछे क्वेश्चन, तैयारी अपनी बेहतर होनी चाहिए, बेहतर तैयारी के साथ साथ जो है सब अच्छा होगा, टेंशन नहीं लेना बेटा। 25 सेकंड में 200 मीटर चलता है, चाल बताओ। अब आपको पता है स्पीड जो है वो, चाल जो है वो दूरी बटा समय के बराबर होती है, तो दूरी कितनी होगी 200, स्पीड टाइम कितना हो गया 25 सेकंड, ठीक है जी। काट लो अब इसको, 5 से कट जाएगा, 5 5 25 या 25 1 कम 25, 25 8 200, ठीक है जी। तो कितना हो गया 8 मीटर पर, ये नहीं आएगा, पर सेकंड, ठीक है। अगर ये लगाना है तो वो भी कोई बात नहीं है, कुछ बच्चे बोलते हैं सर आप आधा बता देते हो, कई बार पूरा नहीं बताते, तो यूं भी पर सेकंड लग सकता है, ऐसा कुछ नहीं है, ठीक है मेरे प्यारे बच्चा, ठीक है, दिमाग में डाल लो। अब ये है 1422 किससे विभाजित होगा, ये ऑप्शन पे डिपेंड है भैया। बच्चा बोल रहा था 9 ऑप्शन भी थी तो 9 से डिवाइड हो जाता है, आपने इसको करके देख लेना बेटा, ठीक है। एक और क्वेश्चन आ गया आपको अगला, ये अगली शिफ्ट के क्वेश्चन है, सारे क्वेश्चन उठाए हैं, कोई क्वेश्चन नहीं छोड़ा हमने, ठीक है। पहला क्वेश्चन है देखो, औसत का है, तो क्या मैंने क्या बताया है, तीनों को जमा कर दो जो भी वैल्यू दी है और उसको डिवाइड कर दो 3 से, तो कितना हो गया 15, ठीक है, और 3 बजे 15 आ गया ना, 15 का 5, तो औसत 5। बहुत ही सिंपल क्वेश्चन आ रहे हैं, औसत में बदलिए जी, 0 से 0 गया, यहीं से काट लो करो लाड़ लो, कोई टेंशन ना लेनी। 3 आ गया, इसका कितना आ जाएगा 2 3 6, 2 चौके 8 आ रहा है, 4 आना चाहिए था, ये के कर रहा। अनुपात 80 और 60 का, तो 4:3 होगा, 2 नहीं होगा भैया, 2 नहीं हो सकता।
ठीक है बच्चा, ठीक है। नेक्स्ट, कोई व्यक्ति 10% वार्षिक दर से 3000 रुपए 2 वर्ष के लिए बैंक में जमा करवाता है, साधारण ब्याज, ये बड़ा सिंपल है, साधारण ब्याज से आ रहे हैं क्वेश्चन, चक्रवृद्धि ब्याज तो टच ही नहीं किया इन्होंने अभी तक, ठीक है। 3000 का 10% निकाल लिया, ठीक है, कितना आ गया 300, 2 साल का कितना हो जाएगा, मल्टीप्लाई कर दो 2 से, 600 बोल रहे भाई, 600 क्वेश्चन बता रहे हैं, ठीक है, 600 आंसर आ रहा है। मैच करो अपना आंसर, मैच करो बेटा। औसत का फिर से देखो ये क्वेश्चन आ रहा है, हर बार औसत के बेसिक क्वेश्चन आ रहे हैं, मैं बार बार बोल रहा हूँ, बहुत बढ़िया आंसर और पेपर आ रहे हैं, बहुत मेरिट हाई जाने वाली है। तो मेरिट का याद रख लो, 8 क्या के 9 10 1 2 2 क्या के 3 4 5 1 6 20, कितना आ गया जी, 20 आ गया, 20 ही इसका औसत आ गया, ठीक है। तो इस प्रकार से आप निकाल सकते हो, सभी क्वेश्चंस की मैंने आपको दिखा दिए हैं और इसी प्रकार से बहुत ही अच्छे उम्दा क्वेश्चंस आ रहे हैं। वीडियो को शेयर करना है आपने दोस्तों में, अपने दोस्तों को दिखाना है कि पेपर कैसा आ रहा है, और छोटों को भी दिखाना है जो आने वाले हमारे नए युवा हैं साथी, वो भी लगाएं, इन क्वेश्चंस को देखें कि पेपर कैसा पैटर्न आ रहा है, तो नेक्स्ट ईयर के लिए वो प्रिपेयर्ड हो, ठीक है। तो प्रिपेयर होने के लिए अभी ही तैयारी करनी पड़ेगी। अब इसको बोले प्रतिशत में बदलो, तो 3/5 को प्रतिशत में बदलना, इसलिए गुणा 100 कर दो, कितना हो गया 60%, ठीक है। प्रति नहीं हो ना तो ऑप्शन भी उठा सकते हो, 60/100 कर लो सीधा ही, ठीक है। 0 से 0 गया, 2 3 6 2 5 15, तो 3/5 आया नहीं आया लाडले, 3/5 ही क्वेश्चन में दिया हुआ है। बहुत ही सिंपल ही आपसे निकाल सकते हो, इसको सरल करिए, ये क्वेश्चन दिया है, सरल करिए मतलब इसको काटम पिट्टी करनी है और कुछ नहीं है, ठीक है। मगर इसके ये जो 49 है ये अपने टेबल में आता है, ठीक है, 7 7 49 और कहीं नहीं आता, इसलिए ये इसका कटेगा ही नहीं, यही होना था आंसर, ठीक है। तो कुछ बच्चे गलत करके आए, कुछ सही करके आए, ठीक है। ये 2 और 4 का HCF पूछा है, HCF क्या होता है, कॉमन वैल्यू, तो कॉमन वैल्यू तो 2 1 कम 2 हो गया, 4 का क्या आ गया 2 दूनी 4, दोनों में कॉमन 2 ही आया एक बार, इसलिए 2 ही आंसर आएगा बेटा। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक टोकरी में 20 अंडे हैं, 5 अंडे खराब हो गए हैं, तो कितने परसेंट जो है वो अंडों की प्रतिशतता बतानी है, अंडों की प्रतिशतता बतानी है। सिंपल से सवाल है।
ट्राई कर लो, और नहीं है तो मैं बता देता हूं, 5 थे टोटल अंडे 20 थे गुणा 100, 100 इसलिए परसेंटेज निकालने के लिए, ठीक है। 5 से 5 चौके 20, 4 से 4 दूनी 8 और 4 पंजे 20, 25%, 25%। ये देखिए डायरेक्ट आंसर आ जाता बेटा, कुछ भी नहीं है, ठीक है। अगला ये सेम फिर से वही आ गया क्वेश्चन। अगला एक वर्गाकार कमरे का परिमाप दिया है, कितना है देख सकते हो, 40 सेंटीमीटर है। वर्गाकार मतलब स्क्वायर में, ठीक है। तो उसका परिमाप है, आपको पता है वर्गाकार पर कमरा यूं होगा तो उसका परिमाप है तो 4 गुना साइड यानी कि भुजा, ये बार बार क्वेश्चन सेम ही आ रहे हैं, ठीक है। तो उसकी साइड निकालनी है तो 40/4 तो कितना आ गया जी, 10 आ गया, ठीक है। तो 10 ही सेंटीमीटर इसका आंसर है। एक पेन का मूल्य जो है वो 20 रुपए है, 45 रुपए का मूल्य कितना होगा, ये कुछ अटपटा सा था क्वेश्चन, ठीक है। इसका 39 मतलब एक पेन का मूल्य 20 रुपए है तो 45 पेन यानी कि टोटल पेन का पूछा होगा 45 पेनों का, ठीक है। तो 20 गुणा 45 कर लो, 90, 900 आ जाएगा। ये देखो 900 पेनों का ही मूल्य आ जाएगा, ठीक है। कुछ भी नहीं है बच्चे। ये देखो ये क्वेश्चंस बहुत इजी आ रहे हैं, ये एडिशन के क्वेश्चंस बहुत अच्छे आ रहे हैं, तो बहुत ही अच्छे से जो क्वेश्चंस जो है वो आप हमारे कवर कर सकते हो। और इसका अगर आपको पीडीएफ लेना है ना तो इन क्वेश्चंस को हमारे इन क्वेश्चंस को कवर करिए। और ये क्वेश्चंस आए हुए क्वेश्चन देखो, एक गाड़ी है, ये तो प्लस माइनस का है, इसका आंसर ये बनेगा। एक गाड़ी की चाल जो वो 6 किलोमीटर प्रति घंटा है, 2 घंटे में कितनी दूरी कहेगा, तो डिस्टेंस होता है स्पीड इनटू टाइम, तो 6 गुणा 2 कर लो तो 12 किलोमीटर हो गया। तो ला लो, कोई दिक्कत थोड़ी है, पेपर ऐसे आ रहे हैं, कोई दिक्कत नहीं है, पेपर बहुत ही सिंपल आ रहे हैं। देखो फिर से औसत का आ गया, ठीक है, 7 जमा 5 जमा 3 बटा भी 3 आएगा तो हो गया 15/3, 5 आंसर आ गया, ठीक है। अब बताओ कहाँ पे कृपा कहाँ अटकी है। मुझे लगता है कि सारे क्वेश्चंस जो है ना आपको वन बाय वन मैंने पूरे बता दिए हैं और बहुत ही बेहतर तरीके से आपको समझ आ गए, ठीक है। इन्हीं क्वेश्चंस को मैं यहीं पे एनालिसिस करके खत्म कर रहा हूं क्लास को। तो मैं कल फिर से नए क्वेश्चंस लेकर आऊंगा जो आपकी शिफ्ट में आएंगे। फिर से मिलेंगे रात को शाम 8 बजे और सुबह 7 बजे। तब तक के लिए अपना खास ख्याल रखिएगा और एप्लीकेशन को डाउनलोड करके हमारे मॉक लगा सकते हो, उसकी प्रैक्टिस कर सकते हो। 95% डिस्काउंट चल रहा है बेटा, 95% का डिस्काउंट चला है। आप ऐप डाउनलोड करिए, ऐप में सब कुछ बताया है। तब तक के लिए अपना खास ख्याल रखिएगा। जय हिंद, जय भारत।